दोस्तों, इंग्लैंड ने बेईमानी से जीता मैच। जी हाँ दोस्तों, आप लोग सही सुन रहे हैं। दोस्तों, एलेक्स हेल्स और जोस बटलर दोनों ही प्लेयर आउट हो चुके थे, बट अंपायर की गलती की वजह से वो आउट नहीं दिए गए। दोस्तों, और भी कारण थे जिसकी वजह से टीम इंडिया ये मैच हारी है और आप कहेंगे इसमें साफ साफ बेईमानी हुई है। दोस्तों, अगर आप भी जानना चाहते हैं इस खबर को विस्तार से तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक कर दें।
तो चलिए हम आपको विस्तार से बताते हैं।
दोस्तों, आज इंडिया और इंग्लैंड के बीच में दूसरा Semifinal खेला गया। ये Semifinal टीम इंडिया के लिए सही साबित नहीं हुआ।
या
जब टीम इंडिया शुरुआत में टॉस हार गई थी तभी लग रहा था कि टीम इंडिया ये मैच हार जाएगी। पहले बल्लेबाजी करते हुए टीम इंडिया ने पूरे एक सौ अड़सठ रन बनाए, जो कि इंग्लैंड जैसी टीम के सामने बहुत ही कम रन थे। हालांकि हार्दिक पांड्या ने भरपूर कोशिश की थी, लेकिन फिर इंग्लैंड के बल्लेबाजों ने ताबड़तोड़ पारी खेली और वो इस मैच को मात्र सोलह ओवर के अंदर ही जीत गए।
और
एक बार फिर एलेक्स हेल्स और जोस बटलर ने शानदार पारी खेली, जिसके कारण टीम इंडिया ये मैच हार गई। बट दोस्तों, इस मैच में एक ऐसी घटना हुई जो अभी काफी ज्यादा चर्चे में दिखाई दे रही है।
बट दोस्तों
दोस्तों, आपको तो पता ही होगा कि टीम इंडिया ये मैच हार गई है, लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूं कि टीम इंडिया ये मैच ना हारती अगर अंपायर द्वारा सही डिसीजन दिया जाता।
दा
दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि शुरुआत में ही दोनों बल्लेबाज आउट हो गए थे, बट अंपायर ने उसे not out करार दिया। रिव्यू गंवाने के चक्कर में भारतीय टीम ने रिव्यू भी नहीं लिया और टीम इंडिया यह मैच काफी गंदे तरीके से हार गई। इस हार का मेन कारण कोई और नहीं बल्कि इंडिया की गेंदबाजी है।